हेलो फ्रेंड, फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल मेजर Target पर। तो फ्रेंड, आज की इस क्लास में हम लोग क्लास टेन एग्जाम 2024 के लिए सोशल साइंस यानी कि सामाजिक विज्ञान के काफ़ी महत्वपूर्ण मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यूज क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ये सभी प्रश्न क्लास टेन के सोशल साइंस का मोस्ट vvi ऑब्जर्व क्वेश्चंस का दूसरा पार्ट को लेके आ चुके हैं। तो आज के इस पार्ट में हम लोग टोटली तीस मोस्ट इंपोर्टेंट ऑब्जर्व क्वेश्चंस को देखेंगे। ये सभी प्रश्न जो ना दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम 2024 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में 100 परसेंट पूछे जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप भी इस बार फाइनल मैट्रिक बोर्ड एग्जाम देने वाले तो ये क्लास आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्लीज़ दोस्तों आप क्लास को बिल्कुल आप शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे आप एक एक क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा। आप यहाँ पे हम जो है ना दोस्तों सभी विद्यार्थियों का नाम कमेंट सेक्शन में लेंगे लाइव चैट में, ठीक है। तो फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि जब भी कोई लाइव क्लास वगैरह हो तो आपको नोटिफिकेशन वगैरह मिलता रहे। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से हम मेरा व्हाट्सएप नंबर ले सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. इस नंबर को आपको सेव करना है और बोलना है कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना दोस्तों आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। और वेबसाइट पे डेली यहाँ पे धमाकेदार टेस्ट वगैरह चलती रहती है, तो जो भी विद्यार्थी को टेस्ट वगैरह देने नहीं आता है तो आप जो है ना दोस्तों हम आपको इसी वीडियो के लास्ट में हम आपको बता देंगे कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आप फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिए, तो जल्दी से हम क्लास को शुरू करते स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा आज का फर्स्ट प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि कपास सबसे अधिक किस राज्य में होता है। बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है ये प्रश्न जो है दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। तो फटाफट से बताइए दोस्तों कपास का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होती है। तो यहाँ पे हम ऑप्शन को देखते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया गया बिहार में, या फिर गुजरात में, या फिर उत्तर प्रदेश में, और ऑप्शन डी है दिल्ली में। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो कपास है ना दोस्तों सबसे अधिक किस राज्य में होती है, तो गुजरात राज्य में कपास के उत्पादन सबसे ज़्यादा होती है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं, ये जो कपास होती है ना दोस्तों, कपास सबसे अधिक किस मिट्टी में होती है, तो ये काली मिट्टी में होती है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये भी पूछे आते हैं कि किस राज्य में, एक प्रश्न ये पूछे आते हैं दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किस मतलब पिछड़ा राज्य किसे कहा जाता है, ठीक है। तो बिहार को जो है ना दोस्तों पिछड़ा राज्य कहा जाता है। साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए, बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में सबसे अधिक गेहूं कहाँ होता है, ठीक है। भारत में सबसे अधिक गेहूं कहाँ पे होता है, तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया पश्चिम बंगाल में, और ऑप्शन बी में आपका दिया गया उत्तर प्रदेश में, या फिर बिहार में, या फिर झारखंड में। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा भारत में सबसे अधिक गेहूँ का उत्पादन जो होता है ना दोस्तों कहाँ पे होता है, उत्तर प्रदेश में होता है, यानी कि यूपी में जो है ना दोस्तों गेहूं का उत्पादन सबसे ज़्यादा ज़्यादा होता है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये भी पूछे आते हैं कि भारत के किस राज्य में चावल का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, तो पश्चिम बंगाल राज्य में जो है ना दोस्तों चावल का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। और दोस्तों भारत के किस राज्य में कोयले का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, तो यह झारखंड राज्य में कोयले का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि किस राज्य में मसाला सबसे अधिक होता है, ठीक है। तो फटाफट से बताइए दोस्तों मसाला का उत्पादन जो है ना दोस्तों भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों केरल में या फिर कर्नाटक में या फिर असम में और ऑप्शन डी है पश्चिम बंगाल में, ठीक है। तो हम आपको बता देते हैं दोस्तों मसाला का उत्पादन जो सबसे ज़्यादा होता है ना दोस्तों किस राज्य में होता है, तो केरल राज्य में जो है ना मसाला का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि किस राज्य में नारियल का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, तो कर्नाटक राज्य में नारियल का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि जो खनिज तेल होते हैं ना दोस्तों, खनिज तेल किस राज्य में सबसे ज़्यादा होती है, तो असम में होती है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा चौथा नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि काली मिट्टी जो है ना किस फसल के लिए उपयोगी है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया कपास के लिए या फिर गेहूं के लिए या फिर चावल के लिए या फिर ईख के लिए। तो फ्रेंड हम आपको अभी भी बताएं जो काली मिट्टी होती है ना दोस्तों ये कपास की फसल के लिए उपयोगी होती है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और दोस्तों ये काली मिट्टी का जो काली मिट्टी जो है ना दोस्तों गुजरात में पाई जाती है, ठीक है। सबसे ज़्यादा किस राज्य में पाई जाती है काली मिट्टी? गुजरात राज्य में सबसे ज़्यादा काली मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे पूछे आते हैं कि जो चावल की खेती होती है ना दोस्तों ये सबसे ज़्यादा किस मिट्टी में होती है, तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों जलोढ़ मिट्टी में जो है ना दोस्तों चावल की खेती क्या होती है, सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पाँच नंबर प्रश्न क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि गैरीबाल्डी पेशे से क्या था, यानी कि गैरीबाल्डी का पेशा क्या था। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया सिपाही या फिर नाविक या फिर किसान और ऑप्शन डी है जमींदार, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे हम आपको बता देते हैं गैरीबाल्डी पेशे से क्या था दोस्तों, आपको पता होना चाहिए ये क्या क्या था दोस्तों, नाविक था, ठीक है। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर प्रश्न, छठा नंबर प्रश्न आपसे ये कह रहा है, देखिएगा ध्यानपूर्वक कि ये जो चावल होती है ना दोस्तों, चावल कौन सी फसल है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया खरीफ फसल या फिर रबी फसल या फिर जायद फसल या फिर नकदी फसल, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो चावल है ना दोस्तों ये खरीफ फसल है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि गेहूँ जो है ना दोस्तों कौन सी फसल है, तो गेहूँ जो है ना दोस्तों कौन सी फसल होती है, ये रबी फसल होती है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छठा नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आपको बताना कि गदर पार्टी की स्थापना जो है दोस्तों किसने किया था। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया चंद्रशेखर आजाद ने, या फिर गुरु दयाल ने सिंह ने, या फिर सोहन सिंह ने, या फिर लाला हरदयाल ने। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ये जो गदर पार्टी की जो स्थापना की थी ना किसने की थी, लाला हरदयाल ने की थी, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा सातवां नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि उजला सोना किसे कहा जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिएगा और रेशम को, या फिर कपास को, या फिर जूट को, और ऑप्शन डी में आपका दिया गन्ना को। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों ये जो उजला सोना कहा जाता है ना दोस्तों किसे कहा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कपास को जो है ना दोस्तों उजला सोना कहा जाता है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि किसे जो है ना दोस्तों सुनहरा रेशा कहा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों जूट को जो है ना सुनहरा रेशा कहा जाता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है, यानी कि मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्या होते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया जमीन, या फिर मुद्रा, या फिर खेतों के कागजात, या फिर मालगुजारी रसीद। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए मनुष्य के आर्थिक जीवन में जो सबसे महत्वपूर्ण सबसे, सबसे इंपॉर्टेंट जो होते हैं ना दोस्तों करेंसी यानी कि मुद्रा होते हैं, ठीक है, इसको अच्छी तरीके से याद होना चाहिए। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि मुद्रा वो है जो मुद्रा का कार्य करती हो, मुद्रा की परिभाषा किसने दी थी, तो हॉटली विदर्स ने दी थी, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि राजनीतिक दलों मतलब राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी थी, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया भारत में, या फिर फ्रांस में, या फिर ब्रिटेन में, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए राजनीतिक दलों की जो नींव सबसे पहले पड़ी थी ना दोस्तों किस देश में पड़ी थी, तो ब्रिटेन देश में पड़ी थी, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से अब फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके जो ना दोस्तों ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर डेली जो ना दोस्तों धमाकेदार क्लास चलती रहती है, ठीक है। और यहाँ पे हमारी वेबसाइट में भी डेली धमाकेदार ऑनलाइन टेस्ट वगैरह क्यूज चलती रहती है सभी सब्जेक्ट के, तो इसीलिए जो है ना दोस्तों आप हमारे साथ जुड़े रहे हमेशा के लिए एग्जाम तक। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में कहाँ औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया लोकसभा में, या फिर मंत्रिमंडल में, या फिर विधानसभा में, और ऑप्शन डी है पंचायती राज संस्थाएं में। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए भारत में पंचायती राज संस्थाएं में जो है ना दोस्तों औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था है। और दोस्तों कितने प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई है, तो पचास परसेंटेज आरक्षण की व्यवस्था है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि चाय पत्ती सबसे अधिक किस राज्य में होती है, ठीक है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया बिहार में या फिर उत्तर प्रदेश में या फिर असम में और ऑप्शन डी हरियाणा में। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो चाय पत्ती की जो खेती होती है ना दोस्तों सबसे अधिक किस राज्य में होती है, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों असम में होती है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न भी पूछे आते हैं कि कहवा यानी कि कॉफ़ी की खेती किस राज्य में सबसे ज़्यादा होती है, तो कर्नाटक राज्य में सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि वनों का विस्तार सबसे अधिक सबसे कम किस राज्य में है, तो हरियाणा राज्य में है। अब चलिए फिर देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि कौन जो है ना बीमारू राज्य नहीं है, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया बिहार या फिर मध्य प्रदेश या फिर उड़ीसा और ऑप्शन डी है कर्नाटक। तो इसे आप शॉर्टकट के माध्यम से याद कर सकते हैं। बीमारों को कुछ इस प्रकार लिखेंगे दोस्तों स्पेलिंग के साथ, इसका जो उच्चारण होगा यहाँ पे देखिएगा दोस्तों बी मारू, ठीक है। तो यहाँ पे बी आई से क्या होता है दोस्तों बिहार होता है, ठीक है। और एम ए से होता है दोस्तों मध्य प्रदेश और आर से होता है आपका राजस्थान और यू से होता है दोस्तों उड़ीसा, ठीक है। यानी कि बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा ये सभी बीमारू राज्य हैं। लेकिन यहाँ पे जो कर्नाटक है ना दोस्तों ये बीमारू राज्य नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में सबसे ऊंचा सड़क कहाँ पे स्थित है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिएगा जमालपुर में या फिर लेह में या फिर दिल्ली में और ऑप्शन डी है मनाली में। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए भारत में जो सबसे ऊंचा सड़क है ना दोस्तों कहाँ पे स्थित है, तो आपको पता होना चाहिए विश्व की जो सबसे ऊंची सड़क यहाँ पे भारत की कह रहा है, तो भारत की जो सबसे ऊंची सड़क है ना दोस्तों लेह मनाली मार्ग है। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर प्रश्न क्या कराएगी, यहाँ पे आपको बताना है कि उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है ना दोस्तों कब मनाया जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे देखिएगा 17 मार्च को या फिर 15 मार्च को या फिर 19 अप्रैल को या फिर 22 अप्रैल को। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा उपभोक्ता अधिकार दिवस जो मनाया जाता है ना 15 मार्च को मनाया जाता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर प्रश्न पंद्रह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन का आंसर फटाफट से कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा। ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम फाइनल एग्जाम में 2024 के फाइनल बोर्ड एग्जाम में 100% पूछे जाने वाले प्रश्न को यहाँ पे हम आपको पढ़ा रहे हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे प्राइमरी एनर्जी का उदाहरण यानी कि प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण सबसे पहले कौन कौन है, तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों कोयला है, प्राकृतिक गैस है और पेट्रोलियम है। ये सभी क्या है दोस्तों, प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण है। लेकिन ये जो सौर ऊर्जा होता है यानी कि जो सोलर एनर्जी होता है ना दोस्तों, ये प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न भी पूछे आते हैं कि कोयला, पेट्रोलियम और ये प्राकृतिक गैस जैसे कि सीएनजी हो गया दोस्तों, एलपीजी हो गया, ये सभी क्या है दोस्तों अनवीकरणीय संसाधन है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराएगी। आपको बताना है कि कांवर झील जो है ना कहाँ पे स्थित है वही आपको बताना है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया दरभंगा में या फिर भागलपुर में या फिर बेगूसराय में या फिर मुजफ्फरपुर में। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो कांवर झील स्थित है ना, स्थित है ना दोस्तों कहाँ पे स्थित है, बेगूसराय में स्थित है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा सत्रह नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में खाद कारखाना कहाँ है, ठीक है। तो फटाफट से बताइए दोस्तों बिहार में खाद का कारखाना कहाँ पे स्थित है। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों पटना में या फिर बरौनी में या फिर मुंगेर में या फिर हाजीपुर में। तो बरौनी में स्थित है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस देश की सीमा बिहार से जुड़ी हुई है, फटाफट से बताइए दोस्तों। यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में आपका दिया बांग्लादेश की सीमा या फिर भूटान की सीमा या फिर आपका नेपाल की सीमा या फिर चीन की सीमा। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे नेपाल की सीमा जो है ना दोस्तों किस कहाँ किससे जुड़ी हुई है, बिहार से जुड़ी हुई है, इसलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है। ये भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मोर या फिर कबूतर या फिर बत्तख या फिर चील, ठीक है। तो यहाँ पे भारत का जो राष्ट्रीय पक्षी ना दोस्तों मोर है, इसको अच्छी तरीके से याद रखिएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि भारत का राष्ट्रीय पशु अगर पूछा जाए तो राष्ट्रीय पशु क्या होगा दोस्तों, बाघ हो जाएगा, ठीक है। आपको अच्छी तरीके से पता होना चाहिए, ठीक है। आप कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन का आंसर फटाफट से लाइव चैट में कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि ग्राम कचहरी का प्रधान मतलब प्रमुख कौन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ग्राम कचहरी का जो प्रमुख होता है ना दोस्तों कौन होता है, पंच होता है या फिर प्रमुख होता है या फिर सरपंच होता है या फिर न्यायमित्र होता है। तो देखिएगा दोस्तों ग्राम कचहरी का जो प्रमुख होता है सरपंच होता है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन इक्कीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक चीनी मिल है। तो देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया उत्तर प्रदेश में या फिर बिहार में या फिर महाराष्ट्र में या फिर पंजाब में। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको पता होना चाहिए गन्ना की खेती किस राज्य में सबसे ज़्यादा होती है, तो उत्तर प्रदेश में होती है, इसलिए उत्तर प्रदेश में जो चीनी की मतलब चीनी मिल सबसे ज़्यादा है दोस्तों। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में कौन छोटे पैमाने का उद्योग है। तो यहाँ पे छोटे पैमाने का उद्योग कौन है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों चीनी उद्योग या फिर खिलौना उद्योग या फिर कागज उद्योग और ऑप्शन डी है विद्युत उपकरण उद्योग। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों सबसे छोटे पैमाने का जो उद्योग है ना दोस्तों खिलौना उद्योग है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप दोस्तों क्लास को बिल्कुल आप शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए तो फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर यहाँ पे six two zero six zero seven six five six nine, इस नंबर को आप सेव कीजिए और बोलिए कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना दोस्तों आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, ठीक है। तो क्लास काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्लास को बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि आपको बताना कि कागज़ का आविष्कार जो है ना दोस्तों किस देश में हुआ था। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया जर्मनी में, या फिर चीन में, या फिर जापान में, या फिर आपका रोम में। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा कागज़ का जो आविष्कार हुआ था ना दोस्तों किस देश में हुआ था, तो चीन देश में जो है ना दोस्तों कागज़ का आविष्कार हुआ था। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न नहीं पूछे आते हैं कि कागजी मुद्रा का आविष्कार किस देश में हुआ था, तो चीन देश में ही हुआ था, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय अधिक है, सबसे अधिक है दोस्तों। यहाँ पे देखिएगा बिहार की या फिर गोवा राज्य की या फिर दिल्ली की या फिर मुंबई की। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा भारत की जो है दोस्तों गोवा राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे ज़्यादा है, सबसे अधिक है। और दोस्तों भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है, तो बिहार राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है। अगर आपसे पूछा जाए कि बिहार में किस राज्य किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सबसे ज़्यादा है, तो पटना जिले की प्रति व्यक्ति आय सबसे ज़्यादा है। और दोस्तों बिहार में किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है, तो शिवहर जिले की प्रति व्यक्ति आय क्या है दोस्तों सबसे कम है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, तो यहाँ पे हम आपको पहले बताए दोस्तों गोवा राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे ज़्यादा है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो देश के मतलब देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा है। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि सुंदरवन है। तो फ्रेंड ये जो सुंदरवन है दोस्तों कहाँ पे स्थित है? तो पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो फ्रेंड देखिएगा यहाँ पे हमारा अगला नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है। तो यहाँ पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा जो है दोस्तों किस राज्य में स्थित है? तो पश्चिम बंगाल राज्य पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है। बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तो तुर्की को जो है ना यूरोप का मरीज कहा जाता है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ही पूछे आते हैं कि एशिया का मरीज किसे कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एशिया का मरीज जो है दोस्तों किसे कहा जाता है? तो चीन को कहा जाता है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न को देख लेते हैं जो कि समाज विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का सबसे बड़ा लोह उत्पादक राज्य कौन सा है, ठीक है। तो भारत का जो सबसे बड़ा लोह उत्पादक राज्य है ना दोस्तों कौन सा है? तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों कर्नाटक है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे हम जो है ना काफ़ी महत्वपूर्ण सामाजिक विज्ञान के सभी अति महत्वपूर्ण चुनिंदे चुनिंदे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को पढ़ चुके हैं, जिनमें हम लोग 30 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का क्लास लिए दोस्तों। और ये 30 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस ऐसे थे जो कि आपके आगामी एग्जाम यानी कि 2024 के फाइनल मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में 100% पूछे जाने वाले प्रश्न को यहाँ पे हम आपको पढ़ाया, ठीक है। तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में जाके आपको बताना है दोस्तों 30 परसेंट में से आपको पहले से कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था, इसका जवाब आपको इसी वीडियो में कमेंट सेक्शन में जाके बता देना है। और इनके साथ साथ जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए ना दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा दोस्तों। और इनका एच डब्ल्यू यानी कि अगर यहाँ पे इसका आंसर पता है, एच डब्ल्यू क्वेश्चन का आंसर क्या लगता है, प्रश्न ये कराए कि भारत का राष्ट्रीय पशु किसे कहा जाता है, ठीक है। अगर आपका इसका राइट आंसर पता है तो आप बेझिझक आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। और दोस्तों इसका पीडीएफ लेने चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करें, ठीक है, हम आपको बता देंगे कि पीडीएफ आपको कहाँ पे मिलेगा। और इनके साथ साथ जो भी विद्यार्थियों को ऑनलाइन टेस्ट अभी तक नहीं दिए या फिर देने नहीं आता है तो प्लीज़ दोस्तों यहाँ पे आप हमारे वेबसाइट में जाके ऑनलाइन टेस्ट दे दीजिए, क्योंकि एक एक ऑनलाइन टेस्ट हमारे के हमारे द्वारा और हमारे टीम के द्वारा लगाया जाता है। काफ़ी मेहनत लगता है दोस्तों, काफ़ी समय लगता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट को क्या करते हैं दोस्तों, इग्नोर करते हैं। ऑनलाइन टेस्ट देने से काफ़ी सारे बेनिफिट मिलेगा, आपको पता चलेगा एग्जाम में, ठीक है। तो अभी इसे ऑनलाइन टेस्ट देते रहिए दोस्तों। ऑनलाइन टेस्ट कैसे दिया जाता है तो आप हमारे वेबसाइट में फ्री में, बिल्कुल फ्री में ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं। और ऑनलाइन टेस्ट जो भी विद्यार्थी देगा उसको हम पीडीएफ जो है दोस्तों फ्री में देंगे, ठीक है। पहले विद्यार्थी का नाम पूछेंगे कि आपका नाम क्या है, व्हाट्सएप में संपर्क करेंगे तो अगर वो करेगा तो ठीक है। और यहाँ पे नाम मैच हो जाता है जो ऑनलाइन टेस्ट देता है तो वहाँ पे तो नाम दिया जाता ही है और पीडीएफ उसी को दिया जाएगा जो ऑनलाइन टेस्ट देगा, ठीक है। तो फिर मिलती है यहाँ पे नेक्स्ट क्लास में दोस्तों। तो चलिए हम आपको लेके चलते हैं कि ऑनलाइन टेस्ट आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कैसे दे सकते हैं हमारे वेबसाइट के माध्यम से। तो फ्रेंड यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट को देने के लिए जो है ना आपको हमारे वेबसाइट में चले आना पड़ेगा, ठीक है। उसके लिए आपको सबसे पहले गूगल क्रोम में आना पड़ेगा या फिर डायरेक्टली गूगल में भी आ सकते हैं या फिर किसी भी ब्राउजर के माध्यम से आप डायरेक्टली गूगल पे सर्च कर सकते हैं मेजर टारगेट्स डॉट कॉम। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, ध्यानपूर्वक यहाँ पे स्पेलिंग को लिखना है, ठीक है। तभी यहाँ पे आप हमारे वेबसाइट के माध्यम से बिल्कुल free of cost online test को दे सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही मेजर टारगेट्स लिखते हैं उसके बाद यहाँ पे डॉट कॉम कर देना है। तो मेजर टारगेट्स डॉट कॉम करने के बाद यहाँ पे सर्च करना है सिंपली। तो जैसे ही सर्च कीजिएगा दोस्तों मैट्रिक एग्जाम 2024 model paper and question bank 2024, तो ये वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देना, फर्स्ट वाले लिंक पे। तो जैसे आप यहाँ पे फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करते हैं तो आप हमारे वेबसाइट के फ्रंट पेज में आ चुके होंगे, आ जाएंगे। उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों हमारे वेबसाइट का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि आप ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट, और जैसे ही सबसे पहले आप हमारे वेबसाइट में एंट्री लेंगे ना तो क्या आप सबसे पहले यहाँ पे पूछा जाएगा आपसे एक सवाल, क्या आप अपने माता पिता से प्यार करते हैं? तो आपको यहाँ पे ऑब्वियसली सबको ही करता है, हाँ कर देना। उसके बाद यहाँ पे अलाउ के बटन पे क्लिक कर देना। इसमें आपको कोई कुछ नहीं करना, झंझट वाली बात है नहीं यहाँ पे। तो यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो यहाँ पे यहाँ से भी जा सकते हैं। तो मेन्यू में यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट को ऐड कर दिए हैं, तो इसमें क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे वेबसाइट मतलब ऑनलाइन टेस्ट वाले पेज पे पहुँच सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। तो सबसे पहले देखिएगा दोस्तों ऑनलाइन टेस्ट को देने के लिए ऑनलाइन टेस्ट के बटन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और इस तरह का कुछ विज्ञापन वगैरह आएगा तो इसको एक बार खोल लेना है या फिर बंद कर लेना है, ठीक है। अगर खोल लेते तो सबसे अच्छा रहेगा दोस्तों। फिर यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और देखिएगा दोस्तों यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट का जो है ना दोस्तों सारा यहाँ पे जो है ना दोस्तों क्या है कि टाइटल वगैरह दिया हुआ है, किस दिन कौन सा टेस्ट होता है। जैसे कि आज चल रहा है दोस्तों सोशल साइंस का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का टेस्ट, तो जो भी विद्यार्थी नहीं दिए हैं तो उसमें आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे नीचे ही स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पे हम टोटली पचास परसेंट का धमाकेदार ऑनलाइन टेस्ट ले रहे हैं, जिनमें से आपको केवल पैंतीस सही करके दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे की तरफ आना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों स्टार्ट वाले बटन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो जैसे आप स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा ना तो यहाँ पे आपसे नाम पूछा जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना ही नाम डालना है दोस्तों। यहाँ पे फटाफट से हम अपना मेजर Target जो हमारा वेब यूट्यूब चैनल है उसका नाम दे दिए। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने आपका क्वेश्चन आ जाएगा। इसका जो भी राइट आंसर लगता है ना तो सिंपली आपको उसमें क्लिक कर देना है, ठीक है।
फिर यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। इसका जो भी राइट आंसर लगता है ना दोस्तों, उसमें आपको क्लिक कर देना है। तो इसी तरह सिंपली क्लिक करते करते आपको आगे की ओर जाना है, पचास नंबर तक जाना है, ठीक है। पचास को यहाँ पे प्रश्न का जवाब देना है। जैसे टेस्ट खत्म होता है तो आखिरी पेज में ना दोस्तों आपको आप अपना रिजल्ट दिख जाएगा, ठीक है। तो इस तरह ऑनलाइन टेस्ट वगैरह देख सकते हो और यहाँ पे आप हमारी वेबसाइट के माध्यम से बिल्कुल फ्री में एनसीईआरटी नोट भी प्राप्त कर सकते हो। एनसीईआरटी नोट प्राप्त करने के लिए इसमें आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इसमें क्लिक कर देते हैं ना तो यहाँ पे क्लास टेन के सभी सब्जेक्ट मतलब सभी चैप्टर का, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों सभी चैप्टर का यहाँ पे चैप्टर वाइज यहाँ पे क्या है कि पीडीएफ फॉर्मेट में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो क्लिक करके देखिए यहाँ पे बिल्कुल फ्री में डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड फिर मिलते हैं यहाँ पे अगले क्लास में। दोस्तों अभी के लिए इतना ही, रात्रि नौ बजे वाली क्लास में मिलते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है।